ऐतिहासिक, पौराणिक व पुरातात्विक दृष्टिकोण से गाजियाबाद इन्द्रप्रस्थ यानी दिल्ली के चारों ओर लड़ाई का मैदान अर्थात वार जोन रहा है। हाल के शोधों से यह स्पष्ट है कि इस क्षेत्र में सात युद्ध लड़े गए थे। मोहन नगर से दो किलोमीटर उत्तर में हिंडन नदी के तट पर स्थित एक गांव कोट में केसरी के टीले पर खुदाई की गई। पता चला कि यहाँ लगभग 2500 बीसी में सभ्यता विकसित हो गई थी, जो सम्राट समुद्र गुप्त संबंधित थी। सम्राट ने कोट वंश के राजकुमारों को नष्ट करने के बाद यहाँ अश्वमेध यज्ञ किया था। ये एक महान ऐतिहासिक महत्व की घटना थी। चौथी शताब्दी में कोट युद्ध लोनी में और तैमूर और भारतीय योद्धाओं के बीच युद्ध लाजपुर में लड़ा गया था। मराठा मुगल युद्ध भरतपुर के शासक सूरजमल और नजीब के बीच हिंडन नदी के तट पर और 1803 में सर जनरल लेक और शाही मराठा सेना के बीच युद्ध यहाँ लड़ा गया था। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण लड़ा गया युद्ध हिंडन नदी के किनारे 31 मई अठारह सौ सत्तावन को अंग्रेजों के साथ हुआ था। यह आजादी का पहला युद्ध था। ज्ञात हो गाजियाबाद पहले मेरठ जिले की एक तहसील थी। अधिकतर प्राचीन शहर दरबारों व दीवार से घिरे होते थे। दिल्ली व एनसीआर के शहर भी चारों ओर से दरवाजों व दीवारों से घिरे हैं। गाजियाबाद शहर चार दरवाजों Dasna gate, Sihani gate, Delhi gate और शाही गेट की सीमा के भीतर बसा हुआ है। भारत द्वारा अपनी स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद इसे जवाहर गेट का नाम दिया गया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद गाजियाबाद आज भारत का एक आधुनिकतम शहर बन चुका है।